दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल ब्यूटी एन हेल्दी में आज हम बात करेंगे एक स्वास्थ किंडरगार्दन केंडर का हमारे जीवन में कितना महत्वपून योगदान है यहाँ हम बच्चों को स्वास्थ, सुरक्षित और प्रेरिद बनाए रखने के लिए सामुदाइक अनुभव, शिक्षा विधी, स्थिती और सुरक्षा, पेडेगोजिकल द्रिष्टिकों, सामाजिक और आत्मिक विकास, आहार, नीन, खेलना और शेक्षिकी गतिविधिया, साथियों और अभिभावकों के साथ समवाद आहार, स्वाद से सही दिशा में, एस उपण्यास में, हम एक बालवाडी के संदर्व में बच्चों के लिए स्वास्थ आहार की महत्वपून तपर ध्यान केंडरित किया है विभिन रंग, बिरंगे, फल और सब्जियों के साथ खेतों में खेलने का अनुभव बच्चों को एक स्वास्थ हानपान की और मोरने में मदद कर सकता है एक स्वस्थ बालवाडी का आहार, बच्चों के सही विकास के लिए अत्यंत महत्वपून है उन्हें फल, सब्जिया, अनाज और दूप जैसे पौश्टिक तत्वों से भरपूर आहार प्रदान करना चाहिए बच्चों का सही आहार उनके स्वस्थ विकास के लिए महत्वपून है इससे उनके शारीरिक और मानसिक स्वास्थ का सही विकास होगा नीन, सापनों की दुनिया में सुख़ यात्रा, इस उपन्यास में वर्नित हम बच्चों को समय पर सोने की आदतों के महत्वपर बात करेंगे एक खास चरित्र के माध्यम से हम दिखाएंगे कि उचित नीन से बच्चों के चहरे पर कैसा पौरान एक मुस्कान आता है बच्चों को पर्याप नीन की आवश्यक्ता होती है ताकि उनका शारीरिक और मानसिक स्वास्थे सुरक्षित रहे उचित समय पर सोने की आदते इन छोटे बच्चों को एक स्थिर और सकारात्मक जीवन शेली की योग मोरने में मदद कर सकती है। खेलना और शेक्षिकी गतिविधिया, खेलकूर का मजा इस उपन्यास में वर्नन किया गया है कि हम बच्चों को उत्प्रिष्ट एवं खेलकूर के ख्षणों के माध्यम से दिखाएंगे कि खेलना ना केवल बच्चों के शारीरिक स्वास्थे के लिए महत्वपूर्ण है ब महत्वपूर्ण बाते सीखते हैं साथियों और अभिभावकों के साथ समवाद बच्चे की बाते इस उपन्यास में वर्नन किया गया है कि किस तरह एक अभिभावक और उनके बच्चे के बीच सही समवाद होना चाहिए बालवारी अंतरगत साथियों के माध्यम से और सहारा प्रदान करने के लिए समवाद कितना महत्वपून है बच्चों के साथियों और उनके अभिभावकों के बीच सही समवाद को बढ़ावा देना भी अत्यंत महत्वपून है यह उनकी भावनाओं को साजा करने और समझाने में मदद करता है जिससे उनका मानसिक सं दुलन बना रहता है स्वास्थे जाच डॉक्टर के साथ सफल साहस इस उपन्यास में एक छोटे बच्चे के संदर्व में उसकी नियमित स्वास्थे जाच के माध्यम से दिखाते हैं कि यह कैसे उसके स्वास्थे को सुरक्षित रखने में कैसे मदद कर सकती और बच्चों को नियमित रूप से स्वास्थे जाच के लिए डॉक्टर के पास ले जाना चाहिए यह उनके स्वास्थे पर नजर रखने और समस्याओं को सही समय पर पहचानने में मदद कर सकता है समर्थन करने वाले अभिभावत और देखभाल करताओं का संबंद बच्चों के नहीं मार्गदर्शन और समर्थन प्रदान करके बच्चों को एक सुरक्षित और स्वास्थ जीवनशली में मार्गदर्शित कर सकती है इन विशेयों को विस्तृत रूप से समझने के लिए इन विवरनों पर विचार करें सामुदाइक अनुभव यहां बच्चे अपने स बढ़ती है शिक्षा विधी बच्चों को कैसे सिखाया जाता है यहां खेलने गाने और क्रियात्मक गतिविधियों के माध्यम से सीखने की बात होगी शिक्षा में खेल का महत्वत और इससे कैसे उनका सामाजिक और मानसिक विकास होता है स्थिती और सुरक्षा बच्चों को कैसे सुरक्षित रखा जाता है उनके लिए कौन-कौन से उपाय अपनाये जाते हैं उन्हें सही समय पर खाना, सही तरीके से स्वच्छता का ध्यान रखने और उनकी स्वास्थे देखभाल कैसे की जाती है पेडेगोजिकल द्रिश्टिकों, शिक्षा कैसे होना चाहिए ताकि बच्चे सही तरीके से सीख सके इसमें विभिन शिक्षा तक्नीकों की बात होगी, उन्हें गुनवत्ता और स्थिर्टा के साथ सीखने का अपसर कैसे मिलता है सामाजिक और आत्मिक विकास, यहां बच्चों के अंदर सामाजिक और आत्मिक विकास किस तरह होगी इस बात पर पोकस किया जाता है, उन्हें आत्मिश्वास बनाय रखने, अपनी भावनाओं को समझने, और सोशल स्किल्स को सुधारने में मदद किये जाते हैं, सामाजियो को लाइक जरूर करें, और चैनल को सब्सक्राइब करके आजिसुचना घंटी चालू करना न भूले, स्वाभाविक रूप से सुन्दर एवं स्वास्थ बने रहें, धन्यवाद